Business शुरू करना और business चलाना दोनों अलग अलग चीज है। आज हमारे भारत देश के अंदर पूरे साल के अंदर अगर 100 business शुरू होता है तो उसमें से पांच साल के अंदर 90% business बंद हो जा रहा है। ऐसा क्यों है, उसकी वजह इस वीडियो के अंदर मैं बताऊंगा। नमस्कार दोस्तों, मैं Vishal Singh Gurukul training and consultancy से आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। मैं आपको इस वीडियो के अंदर बताऊंगा कि अगर आप अपने business को चलाना चाहते हैं तो आपको कुछ ऐसे गुण अपने अंदर डेवलप करने पड़ेंगे जिसके बिना आपका business नहीं चल सकता है। आज जो 90% लोग अपने business के अंदर Fail हो रहे हैं पांच साल के अंदर, उनके अंदर कहीं ना कहीं ये सारी चीजों की कमी है। अगर वो अपनी कमी को दूर कर सकते हैं तो उनके business को चलाना उनके लिए बहुत ही आसान हो जाएगा। तो चलिए जानते हैं वो कौन-कौन से गुण हैं जो एक business को चलाने के लिए जरूरी है। वैसे तो business को चलाने के लिए बहुत सारे गुण चाहिए, लेकिन कुछ ऐसे गुण मैं आपको बताने वाला हूं जो शायद बहुत कम लोग बताते हैं, क्योंकि मैं चाहता हूं कि आप भी अपने business के अंदर उस मुकाम तक पहुंचे जहां तक आप पहुंचना चाहते हैं और अपनी जिंदगी के हर सपने को पूरा करें। तो चलिए जानते हैं कौन-कौन सा गुण है। पहला गुण है लीडरशिप। मतलब कि जब तक आप पहल करने की आदत नहीं डेवलप करेंगे तब तक आप अपनी जिंदगी में कामयाब नहीं हो पाएंगे। एक बात हमेशा ध्यान रखना, आपको बिना लीडरशिप क्वालिटी डेवलप किए आप अपने business में नहीं, जिंदगी के किसी भी फील्ड के अंदर कामयाब नहीं हो सकते हैं। तो आपको सबसे पहला आपको अपने अंदर लीडरशिप क्वालिटी डेवलप करनी पड़ेगी। एक लीडर कौन होता है? एक लीडर होता है कि जो विजन देखता है, जो पांच या दस साल के बाद क्या हो सकता है उसको महसूस कर सकता है, जो पूरी टीम को लीड कर सकता है, इनिशिएटिव ले सकता है और जो बड़े-बड़े फैसले ले सकता है। ये सारी क्वालिटी एक लीडर के होते हैं। तो आपको सबसे पहले अपने अंदर लीडरशिप की क्वालिटी डेवलप करनी पड़ेगी और ये क्वालिटी डेवलप किए बिना आपका व्यापार कभी भी बड़ा नहीं हो सकता। दूसरा गुण है प्लानिंग। आपको अपने अंदर प्लान बनाने का गुण डेवलप करना पड़ेगा। कई बार मैंने लोगों को देखा है कि लोग प्लानिंग नहीं कर पाते हैं सही तरीके से। लोगों को जब बोलते हैं कि पेपर के ऊपर बताइए कि कैसे करेंगे, क्या करेंगे, तो उनके पास एक ही जवाब होता है, सब चीज मेरे माइंड में है। माइंड में आपके कुछ नहीं है। मैं आपसे एक सवाल पूछूं, चार दिन पहले आपने शाम को कौन सी सब्जी खाई थी, क्या आपको याद है? मैं आपसे ही पूछ रहा हूं, क्या आपको याद है? बिल्कुल नहीं। और ये हमेशा गलती हम करते हैं। हमें ऐसा लगता है हमारे दिमाग में सब याद है, लेकिन जब पेपर पर लाने की बात होती है तो कुछ भी याद नहीं होता है। तो आपको प्लानिंग की क्वालिटी डेवलप करना बहुत ज़रूरी है और जब तक आप प्लानिंग की क्वालिटी डेवलप नहीं करेंगे तब तक आपको पता ही नहीं चलेगा कि आप भविष्य के अंदर क्या करने वाले हैं, कैसे करने वाले हैं और कौन से चैलेंजेस आपको आने वाले हैं और उनका निवारण आप कैसे करेंगे, इसकी बिल्कुल भी आपको जानकारी नहीं मिलेगी। तो आपको दूसरी सबसे बढ़िया क्वालिटी डेवलप करने की जरूरत है, वो है प्लानिंग। तीसरी क्वालिटी आपको डेवलप करनी पड़ेगी डेलीगेशन की। मतलब कि आपको अपने नीचे काम करने वाले लोगों से काम करवाना आना चाहिए। मैं बहुत सारे लोगों को देखता हूं कि जो लोग अपने वहां पर इसीलिए लोगों को नहीं लेते हैं, अपने वहां पर इसीलिए एम्प्लॉय नहीं रखते हैं क्योंकि वो उनसे काम नहीं करवा पाते हैं।
एक बात ध्यान रखना, अगर आप काम करने में माहिर हो तो आप कामयाब हो सकते हो, लेकिन आप काम करवाने में माहिर हो तो आप पूरी business को एक नए मुकाम पर लेकर जा सकते हो। तो अगर आप चाहते हैं कि आपकी ज़िंदगी में आपके हर सपने को आप पूरा करें तो आपको डेलीगेशन करने की आदत डालनी पड़ेगी, आपको डेलीगेशन करने का क्वालिटी डेवलप करना पड़ेगा। अपने नीचे लोगों को काम कैसे करवाना है, आपको ये अपने अंदर गुण डेवलप करना पड़ेगा। मैं बहुत सारे बिजनेसमैन को मिलता हूं, उनसे मैं पूछता हूं कि आप अपने वहां पर एम्प्लॉय क्यों नहीं रखते हैं, तो उनको ऐसा लगता है कि मैं मेरे यहाँ पे एम्प्लॉय रखूंगा तो मेरा खर्चा बढ़ेगा और मेरा business नुकसान में चला जाएगा। ऐसा बिल्कुल नहीं है। एक बात ध्यान रखना कि एम्प्लॉय बढ़ाने से कभी भी business का खर्चा नहीं बढ़ता है, उससे business का प्रॉफिट बढ़ता है, बशर्ते आपको उनसे काम करवाना आना चाहिए। अगर आप उनसे काम करवा सकते हैं तो एक एम्प्लॉय कभी भी आपका लायबिलिटी नहीं बनेगा, हमेशा वो आपकी एसेट बनेगा और आपके business को ग्रो करने में आपकी मदद करेगा। तो तीसरा गुण आपको डेवलप करना पड़ेगा डेलीगेशन की। चौथी क्वालिटी आपको डेवलप करना पड़ेगा रिपोर्टिंग एंड फीडबैक की। मैंने बहुत सारे बिजनेसमैन को देखा है जो ये गलती करते हैं, वो अपनी टीम को ना तो काम देते हैं, ना तो टास्क देते हैं और ना तो उनसे रिपोर्टिंग लेकर उनका फीडबैक देते हैं, और ये गलती बहुत सारे लोग करते हैं। मुझे ऐसा लगता है कि रिपोर्टिंग ना लेना मतलब कि आप फ्री में उसको पगार दे रहे हैं। अगर आप अपने एम्प्लॉय से ये नहीं पूछ रहे हैं कि आज के दिन आपने क्या किया, तो आप उसको मुफ्त की सैलरी दे रहे हैं और ऐसा करके आप अपने business को जाने अनजाने में गड्ढे में ढकेल रहे हैं और आने वाले समय में आपका business बंद हो जाएगा। तो आपको अपने अंदर ये क्वालिटी डेवलप करना बहुत ज़रूरी है कि आप अपने टीम के पास से रिपोर्टिंग लीजिए कि उन्होंने पूरे दिन में क्या काम किया और उनको सही फीडबैक दीजिए कि उन्होंने जो किया उसका क्या मतलब निकलता है, वो सही है या गलत है, और उनको करेक्ट करने में उनकी मदद कीजिए। तो आपको ये क्वालिटी अपने अंदर डेवलप करना बहुत ज़रूरी है कि रिपोर्टिंग लीजिए और फीडबैक दीजिए। पांचवी क्वालिटी जो आपको डेवलप करनी है वो है अप्रिसिएशन की, मतलब कि प्रशंसा करने की। मैं बहुत सारे बिजनेसमैन को देखता हूं कि उनके वहां पे कुछ टैलेंटेड लोग काम करते हैं, लेकिन उनके टैलेंट को कभी अप्रिशिएट नहीं किया जाता है। अगर आप चाहते हैं कि आपके लोग आपको छोड़कर ना जाए और लंबे समय तक आपके business में आपके साथ में रह के आपके हर सपने को पूरा करने में आपकी मदद करे, तो आपको एप्रिसिएशन की आदत डालनी पड़ेगी। ये क्वालिटी आपको डेवलप करना पड़ेगा। हम में से ज्यादा लोग क्या करते हैं, अगर किसी ने अच्छा किया तो हम कुछ अप्रिशिएट नहीं करते हैं, क्योंकि हमें ऐसा लगता है ये तो बहुत छोटी सी बात है। बिल्कुल नहीं, ये छोटी सी बात आपके लिए हो सकती है, उसके लिए बहुत बड़ी बात हो सकती है। तो आपको अपने अंदर एप्रिसिएशन करने की क्वालिटी डेवलप करनी पड़ेगी, तभी आपके लोग आपके वहां पर टिकेंगे। और वही कारण है कि अगर आपके लोग आपके वहां टिकेंगे तो ही आपके business को बड़ा करने में आपकी मदद हो पाएगी। तो अगर आप चाहते हैं कि आपका business बड़ा हो तो आपको एप्रिसिएशन, आप जहां पर भी देखें छोटी छोटी चीजों के लिए अप्रिशिएट करने की आदत डालिए। एक बहुत ही सक्सेसफुल बिजनेसमैन के बारे में पढ़ रहा था, वो जब भी फैक्ट्री के अंदर घूमते थे तो अपना चेकबुक लेकर घूमते थे और जब भी वो देखते थे कि किसी ने भी कोई भी छोटा सा अच्छा काम किया तो चेक फाड़कर 20 डॉलर, 25 डॉलर, 50 डॉलर का ऑन द स्पॉट उसको अप्रिसिएशन का एक चेक देते थे। और ये कारण से उनके वहां पर जितने भी लोग थे वो बहुत बेहतरीन काम करते थे और लगातार अपने काम को इंप्रूव करते थे क्योंकि उनको अप्रिसिएशन मिल रहा था। तो इसीलिए अगर आप चाहते हैं कि आपके वहां पर भी लोग काम करें और बेहतर तरीके से आपके सपने को पूरा करने में आपकी मदद करे तो आपको अप्रिसिएशन करने की आदत डालनी पड़ेगी। छठवीं क्वालिटी आपको जो डेवलप करनी पड़ेगी वो है रिलेशनशिप। एक बात ध्यान रखना, business के अंदर अगर आप रिलेशन नहीं बना रहे हो तो आने वाले समय में आपका business खत्म हो जाएगा, क्योंकि आज का जो business है, आज का जो युग है, वो आपके प्रोडक्ट या सर्विस के दम पर नहीं चलता है, वो आज चलता है रिलेशनशिप के दम पर। अगर ग्राहकों के साथ आपका अच्छा रिलेशन है तो ग्राहक आपके वहां पर रिपीट आएंगे। अगर व्यापारियों के साथ में आपका अच्छा रिलेशन है तो व्यापारी आपके वहां रिपीट आएंगे, और अगर एम्प्लॉय के साथ में आपका अच्छा रिलेशन है तो एम्प्लॉय आपके वहां पर टिक कर काम करेंगे। तो आपको ये क्वालिटी डेवलप करना बहुत जरूरी है, क्योंकि बिना रिलेशन के हम अपने business को डेवलप कर ही नहीं सकते हैं। इसीलिए आपको अपने अंदर ये क्वालिटी डेवलप करना बहुत जरूरी है कि आप लोगों से अच्छा रिलेशनशिप बना के रखें। सातवां और आखिरी क्वालिटी जो आपको अपने अंदर डेवलप करने की जरूरत है वो है इनोवेशन की। एक बात ध्यान रखना कि बाजार में अगर आप कुछ नया नहीं दे रहे हो तो कोई भी बंदा आपके साथ में जुड़ना नहीं पसंद करेगा। तो अगर आप चाहते हैं कि आप टॉप पर रहें, आप मार्केट के लीडर रहें और आप अपने business में हमेशा ग्रोथ करते रहें, तो आपको अपने business में लगातार इनोवेशन करते रहना पड़ेगा। और जब तक आप इनोवेशन नहीं करेंगे तब तक वो आपको रिस्पॉन्स नहीं मिलेगा, तब तक वो आपको रिस्पेक्ट नहीं मिलेगा और तब तक आपको वो कामयाबी नहीं मिलेगी जो आप चाहते हैं। तो आपको अपने अंदर इनोवेशन करने की क्वालिटी भी डेवलप करनी पड़ेगी और उसके लिए जरूरी है आप मार्केट में निकले। बहुत सारे लोगों को मैं देखता हूं कि जो लोग बोलते हैं सर मुझे इनोवेशन तो करना है, कुछ नया प्रोडक्ट तो लेकर आना है, लेकिन क्या मैं लेकर आऊं? तो उनको मैं सलाह देता हूं, सर ऑफिस में एसी में बैठ के इनोवेशन नहीं होता है, बाजार में जाना पड़ेगा, आपके कस्टमर से मिलना पड़ेगा, आपके कॉम्पिटिटर का एनालिसिस करना पड़ेगा, और जब तक आप ये नहीं करेंगे तब तक आपको पता ही नहीं चलेगा कि आप कौन सा इनोवेशन कर सकते हैं या बाजार में या मार्केट में कस्टमर की क्या रिक्वायरमेंट है। तो जब तक आप ऑफिस में एसी रूम में बैठे हैं आप इनोवेशन नहीं कर सकते हैं। तो अगर आप चाहते हैं कि इनोवेशन करें तो आपको बाजार में जाना पड़ेगा, आपको लोगों को मिलना पड़ेगा और वहीं से समझ में आएगा कि आप कौन सी नई चीज़ों का इनोवेशन कर सकते हैं। तो ये क्वालिटी आपको डेवलप करना बहुत ज़रूरी है, नहीं तो पुराने चीज़ों की कीमत पुरानी ही होती है और वैसी ही होती है। तो अगर आप बाजार में नई चीज़ें रखेंगे तो आपको नई कीमत मिलेगी और नई वैल्यू भी मिलेगी। तो ये सात क्वालिटी जो मैंने आपको बताई एज अ बिजनेसमैन आपको डेवलप करना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि जो 90% लोग अपना business बंद कर रहे हैं उनमें किसी ना किसी के अंदर इनमें से कोई ना कोई क्वालिटी की कमी है और इसीलिए वो अपने business को बड़ा नहीं कर पा रहे हैं और पाँच साल के अंदर बंद हो जा रहे हैं। तो अगर आप चाहते हैं कि आपका business ना बंद हो, आप चाहते हैं कि आप मार्केट में लीडर बने रहें, तो इन सातों क्वालिटी को अपने अंदर डेवलप कीजिए और आपकी ज़िंदगी के अंदर हर सपने को आप पूरा कर सकते हैं। इस वीडियो को शेयर ज़रूर कीजिएगा उन लोगों तक जिन लोगों के लिए आपको लगता है कि ये अपने business में ग्रो होना चाहिए, उन लोगों को ये वीडियो ज़रूर शेयर कीजिएगा और लाइक कमेंट करके हमारा उत्साह बढ़ाते रहिए। Thank you so much, wish you all the best, धन्यवाद।